kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
तमिलनाडु के मंत्री उदयनिधि स्टालिन ने एक बार फिर से बड़ा विवाद खड़ा कर दिया है। तो आपको बता दें कि सोमवार को अपना रुख दोहराया कि सनातन धर्म का हमेशा विरोध किया जाना चाहिए। इंडिया गठबंधन के पटक दल DMK के नेता स्टालिन के पिछले बयानों पर पहले ही जमकर विवाद हो चुका है। ऐसे में उनका यह नया बयान विपक्षी दलों के लिए एक मुसीबत बन सकता है। उदयनिधि स्टालिन ने सनातन धर्म की तुलना डेंगू और मलेरिया से की थी, जिसके बाद एक जमकर विवाद खड़ा हो गया था और तुम्हारे इंडिया गठबंधन के नेता असहज स्थिति में पहुंच गए थे। मुख्यमंत्री mkstalin के बेटे और सूबे के युवा कल्याण व खेल मंत्री उदयनिधि स्टालिन द्वारा सनातन धर्म के खिलाफ दिए गए बयानों पर निष्क्रियता को लेकर मद्रास हाईकोर्ट ने तमिलनाडु police को जमकर फटकार लगाई थी। इसी के बाद जारी अपने ताजा बयानों में उदयनिधि स्टालिन ने एक बार फिर से सनातन धर्म का विरोध करने की बात कह दी है। आइए आपको बताते हैं। तमिलनाडु police को फटकार लगाते हुए मद्रास हाईकोर्ट ने कहा था कि किसी भी व्यक्ति को विभाजनकारी विचारों को बढ़ावा देने या किसी विचारधारा को खत्म करने का अधिकार नहीं है। अपने ताजा बयान में उदयनिधि स्टालिन ने कहा, हमें कई सालों से सनातन के बारे में बात कर रहे हैं। राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा नीट एक हालिया मुद्दा है। सनातन धर्म का मुद्दा सैकड़ों साल पुराना है, हम इसका हमेशा विरोध करेंगे। उदयनिधि स्टालिन ने कहा कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं कहा है। आगे कहा कि मैंने जो कहा वह सही था और मैं कानूनी परिणाम भुगतने को तैयार हूं। मैं अपना बयान नहीं बदलूंगा। उदयनिधि स्टालिन का मानना है कि सनातन विरोध करने की बजाय इसे खत्म कर देना चाहिए। DMK नेता ने अपने बयान में कहा था कि सनातन नाम संस्कृत से लिया गया है, जो सामाजिक न्याय और समानता के खिलाफ है। उन्होंने कहा था, हम कोरोना, डेंगू और मच्छरों का विरोध नहीं कर सकते, हम इन्हें जड़ से खत्म करना होगा और इसी तरह सनातन को भी खत्म करना होगा। अब उदयनिधि स्टालिन के बयानों का सियासी पारा इतना चढ़ चुका है कि उन्होंने फिर से एक बार बयानबाजी की है।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।